आज हम साउथ इंडियन फेमस नाश्ता इडली बनाने वाले हैं। This is your Abhi, welcome back to my YouTube channel eat India. Idli बनाने के लिए सबसे पहले हम एक कटोरी उड़द की दाल, तीन कटोरी राइस लेते हैं। इनको हम ओवरनाइट भीगने के लिए रख देते हैं। सुबह हम दाल को बारीक पीस लेते हैं और राइस को थोड़ा दरदरा रखते हैं। इनको हम एक बड़े बर्तन में निकाल के मिक्स कर लेते हैं। उसके बाद में इसमें हम थोड़ा सा बेकिंग पाउडर मिला के छः घंटे के लिए रख देते हैं। तो ये हमारा बैटर तैयार हो गया है। इसमें हम थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा मस्टर्ड, राई फ्लेवर के लिए डाल के और अच्छे से फेंट लेते हैं। अब हम लेते हैं इडली मेकर। इडली मेकर की जो हमारी ट्रे होती है उस पर हम बटर लगाते हैं। बटर लगाने के बाद में अब ये बैटर हम इस इडली मेकर में डालते हैं। इसको ज़्यादा नहीं भरते हैं, इसको एक लेवल में रखते हैं और इसको अब हम पकने के लिए 15 से 20 मिनट के लिए गैस पे मंदी आंच में रख देते हैं।
अब हमने इसको रख दिया पंद्रह मिनट पकने के लिए। अब हम देखते हैं इसको पंद्रह मिनट के बाद।
अब 20 मिनट के बाद में हम चेक करते हैं चाकू देके या कोई भी स्पून देके कि ये अगर उसमें चिपक रहा है तो हमारी इडली थोड़ी कच्ची है, तो फिर हम 5 मिनट के लिए और गैस चलाते हैं। अगर ये चिपक नहीं रहा है तो हमारी इडली तैयार है। तो चलिए ये हमारी इडली बन के तैयार हो गई। तो ये हमारी इडली बनके तैयार हो गई है। अब इसको आप सांभर के साथ में, नारियल की चटनी के साथ में या फिर पीनट चटनी के साथ में खा सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पे प्रेस कर दीजिए सो that आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों अगले वीडियो में हम बनाएंगे सांभर।